नमस्ते फ्रेंड्स, कैसा है मेरा यूट्यूब परिवार? आई होप सब ठीक होंगे फ्रेंड्स। ये है मेरी लगभग चार किलो दूध की मलाई। मेरी एक फ्रेंड ने, एक ने दो तीन फ्रेंड ने रिक्वेस्ट की थी कि आप ये बटर कैसे बनाते हैं, येलो बटर, उसकी डिटेल में वीडियो बना के बनाएँ, क्योंकि मैं एक बार पहले बना चुकी हूँ, पर उसमें मैंने डिटेल में नहीं बताया था कि वाइट बटर से येलो बटर कैसे बनाते हैं फ्रेंड्स। तो ये है मेरा लगभग चार किलो दूध की मलाई है, ये दो दिन के दूध की है। और इसको मैं अब ब्लेंडर से इसमें बटर निकालूँगी। ये मैंने बड़े बर्तन में निकाली क्योंकि हम ब्लेंडर चलाएंगे तो डोंगे में नहीं चल सकती। और ये ब्लेंडर से मैं चलाऊँगी फ्रेंड्स। मुश्किल से पाँच मिनट लगते हैं सारा कुछ करने में, बहुत जल्दी हो जाता है और इससे कम टाइम मुझे नहीं लगता कि कोई निकाल पाता होगा। और वो ज़्यादा खट्टा दूध जो होता है उसकी जल्दी निकल जाती है खट्टी मलाई की। और मैंने इसमें दही वगैरह कुछ नहीं लगाया है, ये सिंपल दो दिन का मैंने मलाई ली और मैंने ताज़ी फ्रेश की निकाल रही हूँ और आपको वही दिखा रही हूँ। और जिस उसमें आप जामन लगा देते हो, दही लगा देते हो मलाई में, उसका तो एक मिनट लगता है, लेकिन वो फिर मक्खन वो टेस्ट नहीं देता है। इससे अच्छा आप दो तीन मिनट और ज़्यादा लगा लो और तो बनाओ तो वो ज़्यादा बेस्ट है। ये देखिए, ये बस देखिए, ये देखिए काफ़ी झाग सी हो गई है और ये मिनटों में निकल आएगा। ऐसी कुछ भी नहीं है कि कोई परेशानी वाली बात है। ये देखिए गाढ़ा हो गया, ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। आपको मैं दिखाती हूँ, ये अभी रोक के ये देखिए, देख रहे हैं, ये काफ़ी गाढ़ा हो गया। ये मैं एक हाथ से बना रही हूँ और एक हाथ से मैं चला रही हूँ ब्लेंडर को, तो उससे थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है फ्रेंड्स। मुश्किल से ये तीन से तीन मिनट लगे हैं। जो खट्टे वाली मलाई जिसमें दही लगा होता है उसको एक मिनट में ही निकाल देते हैं, लेकिन मैं वो नहीं बनाती। आपको बताया कि वो मक्खन खाने में खट्टा हो जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, मक्खन निकल चुका है, मेरा वाइट बटर तैयार है। और अब हम इसको दूध को निकाल देंगे और कम से कम चार पांच पानी में अच्छी तरह धो लेंगे बटर को। उसमें दूध का ज़रा भी अंश नहीं रहना चाहिए। ये देखिए मैंने धो लिया है ये, और ये देखिए पानी बिल्कुल साफ है, वाइट वाइट नहीं रहना चाहिए। और अब हम इस पानी को भी निकाल देंगे और फिर इसको येलो बटर बनाएंगे और मैं आपको वो दिखाती हूँ। ये पानी निकाल देती हूँ, इसमें को भी मैं अच्छी तरह मल रही हूँ ताकि अगर थोड़ा बहुत कुछ हो तो दूध का थोड़ा सा भी कुछ रह जाए तो हम ये देखिए मैंने पानी निकाल दिया है।
और ये मेरा वाइट Butter तैयार है और हम इसको येलो बनाते हैं। और येलो बनाने के लिए कुछ लोग कलर यूज़ करते हैं। मैं फ्रेंड्स कलर यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि इसे मेरे बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। तो इसके लिए मैं एक चुटकी हल्दी डालूँगी। कलर आप एक पिंच तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, बिल्कुल थोड़ा सा डालते हो तो हो जाता है। हल्दी थोड़ी सी ज़्यादा डालनी पड़ती है, पर इतनी ज़्यादा नहीं, आप पहले थोड़ी थोड़ी डालिए। देख रहे हैं मेरे स्पून में कितनी है, बस इतनी, एक पिंच से भी कम है ये हल्दी। ये डालूँगी और मैं सॉल्ट डालूँगी। ये देखिए सॉल्ट डाल दिए। दोनों चीज़ थोड़ी थोड़ी डालिए, अगर कम लगे तो आप फिर डाल लें, दोबारा से मिक्स कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप इसमें कोई एकदम से पहले ही ज़्यादा डाल देंगे तो आपका कलर भी अच्छा नहीं आएगा और नमक भी तेज़ हो जाएगा, खाने में स्वाद नहीं लगेगा। इसलिए आप इस तरह से मिक्स करें। अब आप देखिए मुझे कलर थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं एक पिंच के करीब, ये देखिए अब मैंने पिंच डाल दिया, एक पिंच और डाल दी मैंने हल्दी की, और नमक मेरा बिल्कुल ठीक था। ये देखिए फ्रेंड्स मेरा येलो Butter तैयार है। मेरे पास में Butter पेपर नहीं था, लेकिन मेरे जो हाथों में Butter लगा था, मैंने सिंपल वाइट पेपर लेके उसमें Butter लगा के Butter पेपर तैयार कर लिया है। और ये मैंने उसके ऊपर ये Butter रख दिया है। और अब मैं इसको रखूँगी फ्रीजर में, कम से कम आधे घंटे के लिए फ्रीजर में रख के फिर मैं आपको इसके पीस काट के दिखाऊंगी। ये फ्रेंड्स मैंने फ्रीजर में से निकाल लिया है और मैं इसकी साइड्स प्लेन कर रही हूँ, चारों साइड्स एक जैसी बना के कट कर देंगे जो एक्स्ट्रा है। और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये Butter भी फेंकना नहीं है, हम इसे भी यूज़ में ले लेंगे खाने में, रोटी चुपड़ने में, लेकिन मैं पीस बनाऊंगी तो आपको दिखाऊंगी कि कैसे बनाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पीस बना लिए हैं छोटे छोटे Butter के, और अब हम इनको छोटे छोटे पीस में कट कर लेंगे ताकि बच्चे वेस्ट ना करें। ज़्यादा बड़े करेंगे तो बच्चे वेस्ट कर देते हैं। तो ये देखिए ये मेरा Butter तैयार है, येलो Butter है ना, चुटकियों में काम हो गया फ्रेंड्स, कोई मुश्किल काम नहीं है। काम कोई भी मुश्किल नहीं होता है, बस मन लगन होनी चाहिए तो हर काम इजीली। ये देखिए फ्रेंड्स इसके पीस मेरे येलो Butter के तैयार हैं। आप देखिए, एक रिक्वेस्ट ये भी है कि मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। आपको वीडियो अच्छा लगता है या कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। कोई मेरे से मिस्टेक होती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसके लिए सॉरी फ्रेंड्स। और ये देखिए मेरा तैयार है आपके सामने येलो Butter, मैंने पीसेस में कर लिया है और आप भी बना के देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Bye friends, bye.